हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग class8 के चैप्टर थर्ड का पार्ट फाइव शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है C S S. So let's start this topic today. Start करने से पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल के कोई भी वीडियो को मिस नहीं करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर टिक करना ना भूलें। और हमारे चैनल के कोई भी वीडियोस को क्लास वाइज अगर आपको देखना है तो प्लीज़ इस चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके अलग-अलग क्लासेस के वीडियोस को देख सकते हैं। जैसे class8 का वीडियो को class8 के फोल्डर पर क्लिक करना होगा, class8 के वीडियोस को इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं। क्लास सेवन का भी वीडियोस उसी तरीके से देख सकते हैं, क्लास सेवन के फोल्डर को क्लिक खोल के और क्लास सेवन के सारे चैप्टर को देख सकते हैं। ऐसे ही अलग-अलग क्लासेस के वीडियोस को ऐसे ही देखा जा सकता है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इस चैप्टर में पिछले कुछ वीडियोस में हम लोगों ने एच टी एम एल डॉक्यूमेंट्स को कैसे क्रिएट करना है, एच टी एम एल के मदद से हम लोग किसी वेब पेज को कैसे बना सकते हैं, वो सब के बारे में हम लोग तो देख चुके हैं। अब आगे के टॉपिक में हम लोगों को CSS के बारे में देखना है कि CSS के मदद से हम लोग एच टी एम एल पेज को कैसे लिंक करा सकते हैं, CSS के मदद से हम लोग क्या-क्या काम कर सकते हैं, ये टॉपिक में हम लोगों को यही देखना है। तो CSS का फुल फॉर्म हम लोग जानते हैं, जब चैप्टर शुरू हुआ था तो मैंने आप सभी को बताया था कि CSS का फुल फॉर्म होता है कैस्केडिंग Style Sheets. मीन्स हम लोगों का जो भी सीट है, हम लोगों का जो भी एच टी एम एल का जो पेज है, उसको CSS के मदद से कैसे स्टाइल्स को इंसर्ट किया जा सकता है, CSS क्या हेल्प करता है एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट में, अ, चेंजेस लाने के लिए, तो ये सारा चीज़ हम लोगों को CSS की मदद से सीखना है इस वीडियो में, इस टॉपिक में। तो CSS है क्या एक्चुअली? CSS जो है एक तरीके का ऐसा लैंग्वेज है जो कि हम लोगों के एच टी एम एल के एलिमेंट के अपीयरेंस को चेंज करने में हेल्प करता है। इसमें क्या-क्या ये हेल्प कर सकता है, ये साइज़ हो गया चेंज, चेंज कर सकता है, ये स्टाइल्स हो गया टेक्स्ट का, ये टेक्स्ट का colour, background colours, border styles और ये बहुत सारी चीज़ों को, अ, CSS के मदद से हम लोग एच टी एम एल के पेज को, एच टी एम एल के वेब पेज को हम लोग, अ, एनहेंस कर सकते हैं, उसका अपीयरेंस चेंज किया जा सकता है CSS की मदद से, इसलिए हम लोग CSS का यूज़ करते हैं। तो CSS के टॉपिक में सबसे पहला स्टाइल जो हम लोगों को सीखना है वो है inline style. Inline style का मीन मतलब क्या होता है, तो इस टॉपिक में हम लोगों को ये देखना है सबसे पहले। तो Inline स्टाइल को शुरू करते हैं। Inline स्टाइल में क्या किया जा सकता है, तो हम लोग ये जानते हैं कि एम एस वर्ड में जब हम लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड को यूज़ करते थे तो हम लोग उसके मदद से बहुत सारा जो डॉक्यूमेंट था, पर्सनल न्यूज़ लेटर हो गया, एडवर्टाइजमेंट हो गया, और भी बहुत सारा चीज़ हम लोग क्रिएट करते थे एम एस ऑफिस में, जिसमें पेजेस के मदद से उस डॉक्यूमेंट को, उस फाइल को क्रिएट किया जाता था, तो उसमें हम लोग बहुत सारे वर्ड्स को, बहुत सारा चीज़ उसमें इंसर्ट किया जा सकता था, बहुत सारे वर्ड्स को का कलर हम लोग चेंज करते थे, उसका अपीयरेंस चेंज करते थे, बहुत सारा चेंजेस लाया जा सकता था। कलर अगर चेंज हम लोग करते थे तो जो ड्रॉप डाउन पैलेट खुलता था, उस पैलेट में से बहुत सारे कलर्स में से कोई एक कलर को चुन के हम लोग उस फॉन्ट के कलर का स्टाइल, फॉन्ट के कलर को चेंज कर सकते थे। फॉन्ट के, के का जो स्टाइल हुआ करता था, फॉन्ट टाइप जिसको हम लोग कहते हैं, वो फॉन्ट टाइप को भी हम लोग चेंज कर सकते थे। तो ये सारा जो काम था एम एस वर्ड में बहुत ईजिली हम लोग कर पाते थे। बट ये जो काम है, इस तरीके का इफेक्ट जो एम एस वर्ड में इंसर्ट किया जा सकता था, वो एक्स टी एम एल में भी, एक्स एच टी एम एल में भी यूज़ किया जा सकता है। ये जो अलग-अलग कलर का जो चेंजेस, अपीयरेंस चेंज करने का जो तरीका हो गया जो एम एस वर्ड में किया जा सकता था, वो एक्स एच टी एम एल में भी, भी किया जा सकता है। बट वो किसके मदद से किया जाता है, तो ये CSS के मदद से किया जाता है, जो, अ, हेल्प करता है X H T M L documents को, अ, में अपीयरेंस और कलर्स को, अ, इंसर्ट करने के लिए। तो इसमें सबसे पहला जो सिंटैक्स हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो है, अ, पैराग्राफ, अ, टैग के मदद से हम लोग उस, अ, जो हम लोगों का जो डॉक्यूमेंट के अंदर में जो वर्ड्स हैं उसका कलर चेंज करने के लिए क्या हम लोग करते हैं, CSS के हेल्प से क्या कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे एक सिंटैक्स, एक प्रोग्राम जिसको हम लोग कह सकते हैं, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। ये चीज़ हम लोगों को अपने डॉक्यूमेंट में, हम लोगों के एच टी एम एल के पेज में इंसर्ट करना पड़ेगा। मीन्स हम लोग कोई वर्ड को चाहते हैं कि वो कलर उसका रेड हो जाए या उसका कलर ब्लू हो जाए या उसका कलर ग्रीन हो जाए, तो हम लोगों को ये प्रोग्राम लिखना पड़ेगा जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ब्रैकेट में पी लिख के, स्पेस दे के, स्टाइल लिख के, इक्वल टू दे के और कलर सेमी कॉलन रेड करके और ब्रैकेट बंद हम लोगों को करना होगा। और उसके बाद जो वर्ड को हम लोग रेड करना चाहते हैं, जो सेंटेंस को हम लोग रेड करना चाहते हैं, उस सेंटेंस को यहाँ पे लिख देंगे। फिर उसके बाद, अ, ये जो पी का जो, अ, टैग है उसको, उसका क्लोजिंग टैग लिखना पड़ेगा। और जैसे ही हम लोग लास्ट में पी का क्लोजिंग टैग करके डॉक्यूमेंट को सेव करके और उसको वेब ब्राउजर में हम लोग देखेंगे तो वो जो लाइन, जो लाइन के लिए के अगल बगल में हम लोगों ने ये पी का टैग डाला था, स्टाइल पी स्टाइल को का कलर चेंज करके और हम लोग रेड जिसमें डाले थे, वो लाइन का जो कलर है वो रेड हो जाएगा इसके मदद से। मीन्स ये जो है किसी भी पार्टिकुलर एक सेक्शन को, मीन्स पूरा जो डॉक्यूमेंट हम लोगों का H T M L document create किया हुआ है, एच टी एम एल का पेज क्रिएट किया हुआ है, उसमें मान लिए हम लोग कि कोई एक सेक्शन में कलर हम लोग चेंज करना चाहते हैं तो उसको हम लोग Inline स्टाइल कहते हैं। Inline स्टाइल जो हम लोगों का टॉपिक है अभी हम लोग जो देख रहे हैं, Inline स्टाइल का ये मतलब होता है कि ये जो पूरा डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट में कोई पार्टिकुलर एक सेक्शन का कलर हम लोग चेंज करना चाहते हैं, उसका स्टाइल चेंज करना चाहते हैं, या वो फॉन्ट का डिज़ाइन हो गया या फॉन्ट का कलर हो गया या और भी बहुत सारे अपीयरेंस चेंज करने का तरीका होता है। CSS की मदद से हम लोग एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट का स्टाइल चेंज करते हैं। तो किसी भी पार्टिकुलर एक सेक्शन का हम लोग अगर स्टाइल चेंज करते हैं उसको हम लोग Inline स्टाइल कहते हैं, जो कि इस टॉपिक का नाम है। तो यहाँ पे यही बात लिखा हुआ है, in the example above use the style attribute. यहाँ पे ये बात बताया जा रहा है कि हम लोग अगर, अम, चेंज करना चाहते हैं फॉन्ट का कलर, तो हम लोग स्टाइल एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पे जो ये, ये लिखा हुआ है पी टैग के अंदर में स्टाइल लिखा हुआ है, तो ये जो स्टाइल लिखा हुआ है ये एट्रीब्यूट का काम करेगा। यहाँ पर, यहाँ पर ये जो स्टाइल लिखा हुआ है ये स्टाइल एट्रीब्यूट का काम करेगा, पर बट यहाँ पे जो टैग है वो पी है, पैराग्राफ टैग है। पैराग्राफ टैग के अंदर में हम लोग ये जो स्टाइल लिखा हुआ है ये स्टाइल जो है वो एट्रीब्यूट का काम कर रहा है। स्टाइल एक अलग से स्टाइल, ये इसको हम लोग स्टाइल टैग नहीं कह सकते हैं क्योंकि ये पी टैग है, ये पी टैग के अंदर में स्टाइल लिखा जा रहा है, तो ये स्टाइल जो है ये इसको हम लोग स्टाइल एट्रीब्यूट कह सकते हैं। और इसके अंदर में जो दोनों चीज़ लिखा हुआ है कलर और रेड, इसको हम लोग डिक्लेरेशन कहते हैं। यहाँ पे दो डिक्लेरेशन यूज़ हो रहा है, यहाँ पे दो डिक्लेरेशन यूज़ हो रहा है, जिसमें से जो कलर डिक्लेरेशन है उसको हम लोग प्रॉपर्टी कहते हैं और जो रेड जो कलर डाला जा रहा है उसको हम लोग वैल्यू कहते हैं। तो यहाँ पे दो डिक्लेरेशन यूज़ हो रहा है, डिक्लेरेशन का दो पार्ट है जिसमें एक प्रॉपर्टी है और दूसरा जो है वो वैल्यू है। प्रॉपर्टी मीन्स हम लोग किस तरीके का स्टाइल डालना चाहते हैं, तो हम लोग कलर का स्टाइल डालना चाहते हैं और कलर का क्या वैल्यू चाहिए, तो रेड चाहिए या ग्रीन चाहिए या ब्लू चाहिए, वो अपने मुताबिक हम लोग जो डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरीके का भी डिक्लेरेशन दिया हुआ है, अलग-अलग तरीके का प्रॉपर्टी दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे हम लोग कलर्स का इस्तेमाल करके कलर को रेड कर दिए थे, वैसे ही हम लोग अपने फॉन्ट के स्टाइल को भी चेंज कर सकते हैं, उसको बोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो स्टाइल का नाम हो गया, ये जो प्रॉपर्टी का नाम हो गया, ये फॉन्ट वेट हो गया। और इसको क्या करना है, हम लोग को इटैलिक करना है कि बोल्ड करना है कि अंडरलाइन करना है, तो सेमी कॉलन देकर हम लोग बोल्ड लिख देंगे। जो दो डिक्लेरेशन होता है उसके बीच में जो सेपरेट करता है, जैसे कलर और रेड के बीच में जो डबल डॉट आप सभी को दिखाई दे रहा है, ये जो है ये सेमी कॉलन इसको हम लोग कहते हैं। तो सेमी कॉलन की मदद से दो प्रॉपर्टीज़ को सेपरेट किया जा सकता है, मीन्स दो प्रॉपर्टीज़ के बीच में सेमी कॉलन इंसर्ट करके हम लोग उस जो हम लोगों का सिंटैक्स है उसको लिखा जाता है, उस प्रोग्राम को लिखा जाता है। तो इसी तरीके से हम लोगों का Inline स्टाइल इंसर्ट हो सकता है किसी भी एक सेक्शन में। अब आगे हम लोगों का टॉपिक है एम्बेडेड स्टाइल। एम्बेडेड स्टाइल क्या होता है, तो जैसे कि हम लोग पिछले टॉपिक में ये देखे किसी एक पार्टिकुलर सेक्शन का स्टाइल चेंज करने के लिए हम लोग Inline स्टाइल्स का यूज़ करते हैं। तो आ, क्या होता है कि ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है, मीन्स हम लोगों का ये टाइम बहुत खर्च होता है इसकी वजह से। मीन्स हम लोगों का कोई एक पेज है उसमें दस सेक्शन है, दस लाइन लिखा हुआ है और दसों लाइन का हम लोग चाहते हैं कि दसों लाइन का जो है कलर चेंज करने के लिए, स्टाइल चेंज करने के लिए बार बार ये जो है हम लोगों का पी टैग जो है स्टाइल करके हम लोगों को लिखना पड़ेगा हर एक लाइन में। हर एक लाइन कोई वर्ड का अगर कलर चेंज करना था तो कलर वो वर्ड के लेफ्ट में ये प्रोग्राम लिखना पड़ता था और राइट में इसका क्लोजिंग पी टैग लिखना पड़ता था। तो ये तो हर लाइन में लिखना पड़ेगा, बट ये काम को और आसान करने के लिए हम लोग एम्बेडेड स्टाइल का इस्तेमाल करते हैं। एम्बेडेड स्टाइल में क्या होता है कि हम लोग का जो डॉक्यूमेंट है, एच टी एम एल का जो डॉक्यूमेंट हम लोगों का है, वो पूरा का पूरा जो डॉक्यूमेंट है वो पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट में एक साथ में सारे कल फॉन्ट का कलर चेंज हो जाएगा, एक साथ में सारे फॉन्ट का डिज़ाइन चेंज हो जाएगा। वो करने के लिए हम लोग अगर पूरे डॉक्यूमेंट का एक साथ में अपीयरेंस चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों को एम्बेडेड स्टाइल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ पे यही बात लिखा हुआ है कि inline style are simple quick way to apply some CSS effect to specific section. Means हम लोग कोई स्पेसिफिक सेक्शन में, कोई पर्टिकुलर एक सेक्शन में हम लोग स्टाइल ऐड करना चाहते हैं तो हम लोग Inline स्टाइल का इस्तेमाल करते हैं। बट हम लोग पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट का स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों को एम्बेडेड स्टाइल का इस्तेमाल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो embedded style, uh, embedded styles are sets are a logical setup and embedded style is a section you add to start of a web page. Means यहाँ पे ये बात, ये इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पे अंडरलाइन करने लायक बात है कि कोई भी वेब पेज का जो स्टार्टिंग पॉइंट सेक्शन होता है उस स्टार्टिंग सेक्शन में हम लोग एम्बेडेड स्टाइल इंसर्ट कर देते हैं और एम्बेडेड स्टाइल इंसर्ट करने के बाद इस वो जो वेब पेज का स्टार्टिंग सेक्शन होता है, जो हेड सेक्शन होता है, जिसको हम लोग हेड सेक्शन कहते हैं, उस हेड सेक्शन में इस प्रोग्राम को हम लोग लिख देते हैं। इस प्रोग्राम को लिखने के बाद मीन्स इस, इस एलिमेंट्स को इंसर्ट करने के बाद हेड सेक्शन में, मीन्स कोई एक वेब पेज हो गया, उस वेब पेज का सिर्फ हेड सेक्शन में अगर ये वाला प्रोग्राम हम लोग उसमें लिख देते हैं तो वो जो पूरे पेज का जो पेज में जितना भी टेक्स्ट है उन सब का कलर चेंज हो जाएगा एक साथ। तो ये हम लोग इसके मदद से हम लोगों का टाइम भी बचत होगा और हम लोग बहुत आसानी से पूरे पूरे पेज का अपीयरेंस एक बार में चेंज कर सकते हैं। तो ये एम्बेडेड की मदद से ये काम किया जा सकता है। तो हेड सेक्शन में हम लोगों को क्या लिखना होगा, हेड सेक्शन में हम लोग टाइटल लिखते हैं, ये तो पहले से हम लोग जानते हैं, और उसके अंदर मेटा एलिमेंट्स भी इंसर्ट होता है। जब मेटा एलिमेंट्स हम लोग लिख चुके होंगे तो मेटा एलिमेंट्स के बाद हम लोगों को क्या लिखना होगा, तो ये मैंने रेड बॉक्स में अंडरलाइन कर दिया है। इसके अंदर में हम लोग को जो लिखना है यही इंपॉर्टेंट बात लिखना है, जिसके मदद से हम लोग पूरे के पूरे पेज का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। जैसे कि उसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, तो जैसे कि हम लोग इन लाइन में पी टैग का इस्तेमाल करके उसके अंदर में स्टाइल एट्रीब्यूट लिखा करते थे, तो ये हम लोगों का Inline स्टाइल हो जाता था। पार्टिकुलर एक सेक्शन का स्टाइल चेंज करने के लिए ये चीज़ लिखा जाता था। बट किसी पेज का पूरा का पूरा स्टाइल चेंज करना चाहते हैं हम लोग, पूरे के पूरे सारे टेक्स्ट का एक बार में चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम लोगों को स्टाइल टैग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इन लाइन में जो था वो पी टैग था, इन लाइन में जो था वो पी टैग था, और उसके अंदर में जो स्टाइल हम लोग लिखते थे वो स्टाइल एट्रीब्यूट का काम करता था। बट एम्बेडेड के अंदर में हम लोगों को स्टाइल का ही, स्टाइल के नाम से ही एक टैग है जिसको हम लोग इसमें इंसर्ट करके लिख के और इसको सेव करते हैं। तो यहाँ पे इस एग्जांपल से आप सभी को दिखाई दे रहा होगा क्लियरली, ये जो स्टाइल जो है वो ब्रैकेट के अंदर में लिखा हुआ है, मीन्स ये जो है ये टैग का काम कर रहा है। स्टाइल लिख के स्पेस देके हम लोग type equal to text slash C S S लिखते हैं। इसका कहने का ये मतलब है कि ये जो स्टाइल जो टैग के अंदर में टेक्स्ट CSS लिखा जा रहा है, इसका मतलब ये है कि CSS के मदद से हम लोग जो पूरे पेज का जो, जो स्टाइल है वो चेंज किए कर रहे हैं हम लोग CSS के मदद से। जो भी टेक्स्ट है एच टी एम एल के अंदर में जो भी टेक्स्ट है उसका स्टाइल जो है वो CSS के मदद से चेंज किया जा रहा है, इसलिए ये बात यहाँ पे लिखा जा रहा है। फिर उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, पी लिखते हैं। पी लिख क्यों लिखते हैं हम लोग? क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि जितना भी पैराग्राफ है हम लोगों के पेज में, जितना भी पैराग्राफ है उन सब पैराग्राफ का फॉन्ट का जो वेट है वो बोल्ड हो जाए। तो फॉन्ट का वेट हम लोग बोल्ड एक बार में अगर ये प्रोग्राम हम लोग यहाँ पे लिख के और स्लैश स्टाइल मीन्स हम लोग स्टाइल का क्लोजिंग टैग लिख के और हेड को क्लोज करके हम लोग उस डॉक्यूमेंट को हम लोग जैसे ही सेव करके और वेब ब्राउज़र में खोलते हैं तो क्या होता है कि पूरे के पूरे पेज में जितने भी पैराग्राफ्स हैं उन सब के फॉन्ट का जो वेट है, फॉन्ट जो है वो बोल्ड हो जाएगा। अगर हम लोग पूरे के पूरे पेज का फॉन्ट का कलर भी चेंज करना चाहते थे तो यहाँ पे हम लोगों को क्या करना चाहिए, तो यहाँ पे जैसे font weight semi colon bold लिखा हुआ है, वैसे यहाँ पे हम लोगों को कलर सेमी कॉलन जो भी कलर डालना है, ग्रीन डालना है, तो यहाँ पे ग्रीन हम लोग टाइप करके और स्लैश स्टाइल लिख के और स्लैश हेड करके हम लोग इसको सेव करके फिर उसके बाद वेब ब्राउज़र में अगर हम लोग खोलते हैं उसको, तो क्या होता है कि पूरे के पूरे पेज का जितना भी टेक्स्ट है, जितना भी पैराग्राफ है, उन सब का कलर जो था वो ग्रीन हो जाता। तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में यही बात बताया जा रहा है कि जो स्टाइल, स्टाइल का जो टैग हम लोग डालते हैं उसके बाद जो भी चीज़ के अंदर में हम लोग मीन्स, मीन्स हम लोग पैराग्राफ के अंदर में अगर हम लोग जो स्टाइल है वो कलर जो है वो इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम लोगों को पी यहाँ पे लिखना होगा। फिर उसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट जो है वो स्टार्ट करके और करली ब्रैकेट के अंदर में ही ये वाला जो हम लोगों को अपीयरेंस चेंज करना है वो बात लिखना होगा। मीन्स हम लोग अगर फॉन्ट वेट का चेंज करना चाहते थे तो यहाँ पे फॉन्ट वेट करके बोल्ड लिखा गया है, फिर यहाँ पे ब्रैकेट बंद कर दिया गया है। अगर हम लोग फॉन्ट वेट नहीं चेंज करना चाहते और कलर चेंज करना चाहते तो यहाँ पे कलर इक्वल टू जो कलर डालना था वो लिख के ब्रैकेट बंद करके स्टाइल का टैग बंद करके हम लोग हेड का टैग बंद करके इस तरीके से हम लोग प्रोग्राम लिख सकते थे। तो यहाँ पे इस पैराग्राफ में यही बात बताया जा रहा है कि जो करली ब्रैकेट है वो ब्राउज़र को ये बताता है कि हम लोगों का जो स्टाइल जो है वो कौन से स्टाइल को चेंज करना है। मीन्स यहाँ पे जो है फॉन्ट वेट चेंज करना है, इसलिए हम लोग ब्रैकेट के अंदर में फॉन्ट वेट लिखे हुए हैं। और पी जो यहाँ पे लिखा गया है वो सेलेक्टर का काम कर रहा है। ये पी सेलेक्टर का काम क्या कर रहा है, मीन्स ये एच टी एम एल को बता रहा है कि जो पी है मीन्स जो पैराग्राफ्स हैं, जितने भी पैराग्राफ्स हैं इस एच टी एम एल के पेज में, वेब पेज में, उन सारे पैराग्राफ्स का को सेलेक्ट करके और उसका स्टाइल क्या चेंज कर देना है, फॉन्ट वेट जो है उसको बोल्ड कर देना है। तो यहाँ पे यही बात बताया जा रहा है कि करली ब्रैकेट के अंदर में जो भी स्टाइल लिखा गया है, यहाँ पे करली ब्रैकेट के हम लोग अंदर में हम लोग फॉन्ट वेट लिखे हुए हैं, तो फॉन्ट वेट जो है वो बोल्ड हो जाएगा। मीन्स हम लोग का जितना पैराग्राफ में टेक्स्ट लिखा हुआ है पैराग्राफ के रूप में, उन सब का जो टेक्स्ट का बनावट है वो बोल्ड हो जाएगा। Please style all the paragraph on this page so that the text appears in a bold font. तो in this case our style sheets contains one rule. तो यहाँ पे ये जो है स्टाइल शीट जो है हम लोगों का CSS जो है, स्टाइल शीट क्या है वो CSS है। CSS जो है वो ब्राउज़र को ये बता रहा है कि जितने भी टेक्स्ट हैं पैराग्राफ के अंदर में उन सबको बोल्ड कर देना है। यही बात यहाँ पे आ, लिखा गया है। तो अगर हम लोग चाहते हैं कि फॉन्ट वेट जो है वो बोल्ड हो जाए और उसके साथ साथ हम लोगों का जो फॉन्ट का कलर है वो ब्लू हो जाए। तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, जैसे कि मैंने पहले बताया था कि इसके बाद हम लोग कलर भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे ये जो यहाँ पे ब्रैकेट दिया हुआ है, ये जो ब्रैकेट दिया हुआ है, इसके बाद हम लोग फॉन्ट वेट बोल्ड लिख के और ब्रैकेट बंद कर चुके थे इसके ऊपर में जो लिखा हुआ था ये बात। बट यहाँ पे हम लोग इसके साथ साथ कलर इक्वल टू ब्लू भी करके लिख के और ब्रैकेट यहाँ पे ब्रैकेट यहाँ पे बंद करके और स्टाइल को बंद करके सेव कर सकते थे। इससे क्या फ़ायदा हुआ कि हम लोगों का जो टेक्स्ट का कलर है वो बोल्ड हो जाएगा। पूरे के पूरे पेज में जितने भी पैराग्राफ के अंदर में जितने भी टेक्स्ट लिखे हुए हैं वर्ड्स, उन सब का जो बनावट है वो बोल्ड हो जाएगा, फॉन्ट का वेट और कलर जो है वो ब्लू हो जाएगा। तो एम्बेडेड स्टाइल के मदद से हम लोग यही काम कर सकते हैं कि पूरे के पूरे पेज का हम लोग अपीयरेंस चेंज कर सकते हैं एक, एक साथ में, और Inline में हम लोग कोई पार्टिकुलर एक सेक्शन का जो अपीयरेंस था वो चेंज करते थे। इसके साथ हम लोगों का ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आगे External Style Sheets के बारे में देखते हैं कि External Style Sheets क्या है। तो External Style Sheets जो है, जैसे कि पहले के टाइम में ये जो भी हम लोग इसके पहले में अपीयरेंस चेंज करने के बारे में देखे थे, तो ये सारा पहले के टाइम में हुआ करता था। मीन्स अगर हम लोग का आ, कोई वेबसाइट है उसके अंदर में आ, पचास पेजेस हैं, तो पचास पेजेस के अंदर में बहुत सारे वर्ड्स होंगे, तो सारे वर्ड्स को हम लोगों को एक एक करके एक एक पेज में एक एक पेज का सारा अपीयरेंस चेंज करना पड़ेगा। मीन्स कोई वेबसाइट हम लोगों का है जिसके अंदर में पचास पेज है, तो पचासों पेज का तो हम लोगों को अपीयरेंस चेंज करना पड़ेगा वन बाय वन। बट ये जो चीज़ है, ये जो काम है, ये पहले के टाइम में हुआ करता था। पेज बाय पेज एक एक पेज का अपीयरेंस चेंज करने का काम पहले के टाइम में पहले के लोग किया करते थे। बट आजकल के टाइम में जब हम लोग CSS के टाइम में आ गए हैं, CSS जो जब से इन्वेंट हो गया है, तो CSS की मदद से हम लोग एक बार में एक जगह पे कोई सेटिंग हम लोग डालते हैं, अपीयरेंस को सेव करते हैं, और उस एक जगह पे जो अपीयरेंस सेव होता है उसके मदद से क्या होता है कि जितने भी हम लोगों के वेब पे वेबसाइट में जितने भी वेब पेजेस हैं उन सारे वेब पेजेस का डिज़ाइन एक साथ में चेंज हो जाता है। यह फ़ायदा है CSS का। यहाँ पे यही बात बताया जा रहा है कि CSS gives you to power to set style rules in one place. Means CSS की मदद से हम लोग कोई भी स्टाइल को एक जगह पर लिख के सेव कर देंगे और हम लोगों के वेबसाइट में जितने भी सारे पेजेस हैं उन सारे पेजेस का अपीयरेंस एक बार में चेंज हो जाएगा। इसी के लिए हम लोग CSS का इस्तेमाल करते हैं। When you want to make changes to your website, you make changes in that one place. Means हम लोगों को पूरे वेबसाइट का अगर हम लोगों को अपीयरेंस चेंज करना है तो बस एक जगह पर हम लोग उसका जो स्टाइल है उसको चेंज कर देंगे और ऑटोमेटिकली जो है वो पूरे के पूरे सारे पे, जो पेजेस हैं हम लोगों के वेबसाइट में उन सारे पेजेस में सारा जो जो पेज का जितना भी टेक्स्ट है उन सब का स्टाइल एक बार में चेंज हो जाएगा। Good news is that the large majority of web browser in use today excellent support CSS। और हम लोगों के पास आजकल के टाइम में इतने सारे वेब ब्राउजर्स हैं, इतने सारे वेब ब्राउजर्स हैं जो CSS को सपोर्ट करते हैं। कुछ ही ऐसे वेब ब्राउजर्स हैं जो चौक कर जाते हैं, मीन्स जो हैंग कर जाते हैं, सारे CSS को नहीं सपोर्ट कर पाते हैं। वो बस कुछ ही ऐसे वेब ब्राउजर्स हैं आजकल के टाइम में, बट तकरीबन 99.5% जो है वेब ब्राउज़र हम लोगों के पास वो CSS को सपोर्ट करता है और ये हम लोगों को हेल्प करता है CSS files को ओपन करने में। यहाँ पे ये बात लिखा हुआ भी है। अब आगे हम लोग देखते हैं कैसे एक्सटर्नल CSS file को हम लोग सेव करके और उसको कैसे बना सकते हैं। जैसे कि हम लोग जो एक जगह पे, जैसे मैंने बताया एक्सटर्नल जो CSS file है उस, उसके मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग एक जगह पे एक स्टाइल को सेव करेंगे लिख के, और हम लोगों का जितना भी वेब पेज है, क्योंकि हम लोग तो सारे वेब पेज को एक साथ जोड़ के एक वेबसाइट बना चुके हैं। पहले के वीडियोस में हम लोग देखे थे कि तीन जो पेज था हम लोगों का, basic dot H T M L जो था, list dot H T M L जो था, D I V dot H T M L जो था, वो तीनों पेज को हम लोग एक जगह पे लिंक करा चुके हैं। मीन्स हम लोगों का एक पेज के अंदर में तीनों का लिंक आ गया था और हम लोग कोई भी एक लिंक पे क्लिक करते थे तो हम लोगों का दूसरा पेज खुल जाता था। मीन्स हम लोग एक ही पेज के थ्रू हम लोग कोई भी पेज में जा सकते थे। मीन्स हम लोगों का तीन पेज वाला एक वेबसाइट तो तैयार हो चुका है, बट हम लोग वो तीनों पेज में सेटिंग करने के बजाय एक जगह पे सेटिंग करके रखेंगे, CSS की मदद से स्टाइल को सेव करके रखेंगे ताकि तीनों पेजेस में एक साथ में अप्लाई हो जाए वो स्टाइल। उसके हम लोग कैसे क्रिएट करेंगे एक्सटर्नल CSS file, तो यहाँ पे External Style Sheets के मदद से हम लोग ये काम करेंगे। तो ये यहाँ पे स्टेप्स लिखा हुआ है कैसे हो सकता है, तो एक बार हम लोग गौर से इसको देख लेते हैं। You will first need to create a CSS file. तो सबसे पहले हम लोगों को CSS file को क्रिएट करना ज़रूरी है। तो CSS file कैसे क्रिएट होगा, तो हम लोगों को क्या करना होगा, can be shared among all page, open your text editor. सबसे पहले हम लोगों को टेक्स्ट एडिटर ओपन करना होगा और ये वाला फाइल जो है, ये वाला जो सिंटैक्स जो लिखा हुआ है, इस सिंटैक्स को हम लोगों को उस टेक्स्ट एडिटर में, मीन्स हम लोगों के पास जो नोट पैड है उस नोट पैड को खोल के ये वाला प्रोग्राम हम लोगों को लिख देना और उसको सेव कर देना है। जैसे कि हम लोग HTML file को सेव करते थे क्या नाम से, तो style one dot C S S के नाम से इसको सेव कर देना है उसी लोकेशन में जहाँ पे हम लोगों का HTML file भी सेव है। और फिर उसके बाद क्या करना है कि now we have added a rule to turn the type. यहाँ पे जो प्रोग्राम लिखा हुआ है इस प्रोग्राम से हम लोगों को साफ पता चल रहा है कि फॉन्ट का वेट जो है वो बोल्ड कर दिया गया है और कलर जो है वो ब्लू कर दिया गया है और इसको एक जगह पे हम लोग सेव कर दिए हैं। तो हम लोगों का जो तीनों पेज में जो तीनों वेब पेज है हम लोगों के पास है, बेसिक वाला पेज जो है, लिस्ट वाला पेज जो है, DIV वाला जो पेज है, उसके अंदर हम लोग जो भी चीज़ लिखे हुए रहेंगे, जो भी पैराग्राफ के अंदर में लिखा हुआ रहेगा, टेक्स्ट लिखा हुआ रहेगा, उन सब टेक्स्ट का फॉन्ट वेट जो है वो बोल्ड हो जाएगा एक साथ और कलर जो है वो ब्लू हो जाएगा। मीन्स हम लोग एक जगह पे ये वाला प्रोग्राम लिख के सेव किए हुए हैं और तीनों पेजेस के अंदर में जितने पैराग्राफ हैं उन सब का जो फॉन्ट का वेट है वो बोल्ड हो जाएगा और कलर ब्लू हो जाएगा। अब हम लोगों का जो CSS जो फाइल हम लोग बना चुके हैं, एक्सटर्नल CSS का जो फाइल सेव कर चुके हैं अपने कंप्यूटर में, तो वो एक्सटर्नल CSS का फाइल सेव करने के बाद ये CSS file को हमारे वेब पेजेस को में एक दूसरे में कनेक्ट करना पड़ेगा, तो ताकि जो हम लोग प्रोग्राम यहाँ पे लिखे थे वो सारा इफेक्ट में आ सके। मीन्स कि जो प्रोग्राम के मदद से फॉन्ट का वेट बोल्ड हो गया और फॉन्ट का कलर जो ब्लू हो गया, उस फॉन्ट के वेट को बोल्ड और ब्लू करने के लिए तीनों पेजेस में ये जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम को हम लोगों के तीनों पेजेस में के हेड वाले सेक्शन में लिखना होगा, तभी हम लोगों का जो फॉन्ट का वेट जो है वो बोल्ड होगा और कलर जो है वो ब्लू हो पाएगा, जो जिस, जो प्रोग्राम यहाँ पे लिखा गया है। मीन्स जो एक्सटर्नल CSS का जो फाइल हम लोग अपने कंप्यूटर में सेव करके रखे हुए हैं, वो CSS फाइल को हमारे सारे वेब पेजेस में लिंक करना पड़ेगा, ताकि हम लोग एक बार में जो कलर है वो अगर हम लोग ब्लू करने के बाद उसको चेंज करके ग्रीन कर देते हैं तो जितना भी वेब पेज हम लोगों के पास है, तीन वेब पेज हम लोग क्रिएट कर चुके हैं, वो तीनों पेज वेब पेज का पैराग्राफ का टेक्स्ट का कलर जो है वो ग्रीन हो जाएगा ब्लू से। येलो कर देंगे तो येलो हो जाएगा। तो ये क्या करना पड़ेगा उसके लिए हम लोगों को हमारे वेब पेजेस को, जितने भी वेब पेज हैं यहाँ पे हम लोगों के पास अभी थ्री वेब पेजेस हैं, तो तीनों वेब पेजेस के हेड सेक्शन में हम लोगों को CSS फाइल को लिंक करना पड़ेगा। तो लिंक करने के लिए क्या करना होता है, तो आ, हमारे जो भी आ, अभी हम लोगों के पास वेब पेजेस हैं उसके हेड सेक्शन में जाके ये प्रोग्राम लिखना होगा। इसको आप लोग नोट कर लें। तो ये प्रोग्राम को हम लोगों को अपने हेड सेक्शन में जितने भी वेब पेजेस हैं उसके हेड सेक्शन में ये वाला चीज़ लिखना होगा, क्योंकि ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन तो सारे वेब पेजेस में ऑलरेडी लिखा हुआ होता है। बस ये वाला जो सेक्शन है, ये वाला सेक्शन हम लोगों को अपने वेब पेज में इंसर्ट करना होगा। Link space H ref style one dot C S S R E L style sheet type text dot C S S. तो यहाँ पे ये जो तीनों वर्ड्स हैं इसका मीनिंग क्या है उसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे जो एच रेफ एट्रीब्यूट का इस्तेमाल किया जा रहा है, एच रेफ एट्रीब्यूट क्या काम करता है ये आप लोग पहले भी जानते होंगे, पिछले कुछ पिछले वीडियोस में हम लोग देखे थे इसका इस्तेमाल। तो एच रेफ के मदद से ये जो है एच टी एम एल ये रेफ़र करता है, वेब ब्राउज़र को बतलाता है कि जो फाइल जो हम लोगों का स्टाइल शीट जो इंसर्ट किया हुआ है वो स्टाइल शीट जो है वो कहाँ पर मौजूद है, वो कहाँ पे पाया जा सकता है। तो एच रेफ के मदद से जो वेब ब्राउज़र है वो सर्च करेगा कि जो स्टाइल शीट है वो कहाँ पर सेव है, वो कहाँ पे किस लोकेशन में सेव है, वहाँ पे जाएगा और उस लोकेशन से उस स्टाइल शीट्स को उठा के और जो हम लोग स्टाइल शीट के अंदर में ये फॉन्ट का जो वेट है वो बोल्ड किए हुए हैं और कलर जो है वो ब्लू किए हुए हैं, उसके मदद से वेब ब्राउज़र को समझ में आ जाएगा कि एक जगह पे फॉन्ट का वेट जो है वो ब्लू किया गया है, फॉन्ट का वेट जो है वो बोल्ड किया गया है और उसका कलर ब्लू किया गया है। तो वेब ब्राउज़र को समझ में आ जाएगा कि CSS का एक फ़ाइल है जो कि किसी लोकेशन में सेव है। एच रेफ के मदद से, एच रेफ एट्रीब्यूट के मदद से वेब ब्राउज़र को पता चलेगा कि किस लोकेशन में वो जो हम लोगों का CSS का जो फाइल है वो सेव है हमारे कंप्यूटर में। वहाँ पर जाके खोज के और उसका जो भी डेटा है वो अपने वेब ब्राउज़र में वो ले लेगा वेब ब्राउज़र अपने अंदर में। फिर उसके बाद जो यहाँ पे आर ई एल जो वर्ड लिखा हुआ है, आर ई एल वर्ड, इसका क्या इस्तेमाल है, आर ई एल और जो टाइप जो टेक्स्ट CSS लिखा हुआ है इसका क्या इस्तेमाल है, तो ये इसके मदद से ये वेब ब्राउज़र को बताता है कि जो हम लोगों का जो फाइल लिंक्ड है वो किस तरीके का फाइल है, वो CSS का फाइल है, वो Style Sheets के रूप में है। ये वेब ब्राउज़र को बतलाएगा। कौन बतलाएगा? H T M L web browser को बतलाएगा कि जो हम लोगों का फाइल यहाँ पे एच रेफ के मदद से लोकेट किया जा रहा है किसी लोकेशन में, ये जो फाइल जो है वो सेव्ड है, वो फाइल जो है वो किस तरीके का फाइल है, तो वो CSS का फाइल है, टेक्स्ट के रूप में है और वो Style Sheets के रूप में है। मीन्स हम लोगों के का जो CSS का जो फाइल है उसके अंदर में स्टाइल्स लिखे हुए हैं और स्टाइल्स के मदद से हम लोगों का जितना भी एच टी एम एल के अंदर में जो पैराग्राफ्स हैं और टेक्स्ट हैं उन सब का स्टाइल चेंज करने के लिए ये जो लोकेशन, एक लोकेशन में CSS का फाइल सेव करके रखा गया है। यही बात वेब ब्राउज़र को एच टी एम एल बतलाता है। तो जो लिंक एलिमेंट जो है, यहाँ पे जो लिंक टैग यूज़ हो रहा है, आप सभी को क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। हम लोग जानते हैं कि एच टी एम एल में हम लोग एलिमेंट्स के मदद से ही हम लोगों का जो भी एच टी एम एल का डॉक्यूमेंट था वो कंप्लीट हो पा रहा था। तो यहाँ पे हम लोगों को CSS को एच टी एम एल से जोड़ने के लिए लिंक एलिमेंट का इस्तेमाल किया जा रहा है और लिंक के अंदर में ही हम लोग एच रेफ एट्रीब्यूट्स का यूज़ करके और ये जो दोनों वर्ड्स हैं इसको भी हम लोग इसके अंदर में ही, लिंक के अंदर में ही इंसर्ट करके और फिर उसके बाद हम लोग लिख रहे हैं। बट हम लोग ये जानते थे कि जितने भी एलिमेंट, जितने भी टैग्स होते थे एच टी एम एल में, उसका एक ओपनिंग टैग हुआ करता था और एक क्लोजिंग टैग हुआ करता था। बट यहाँ पे जो हम लोग लिंक एलिमेंट यूज़ कर रहे हैं और लिंक एलिमेंट जो है वो एक तरीके का एम्प्टी एलिमेंट है जिसमें क्लोजिंग लिंक एलिमेंट का कोई क्लोजिंग टैग नहीं होगा। मीन्स लिंक टैग जो है वो एम्प्टी एलिमेंट है और वो बस एक ही जगह पे लिखा जाएगा, उसका कोई क्लोजिंग एलिमेंट नहीं होगा। और इसके अंत में लिंक एलिमेंट को जो हम जिस जगह पे हम लोग लिखेंगे उसके अंत में हम लोगों को स्लैश करके और ब्रैकेट क्लोज करना होगा। इसका मतलब ये होता है कि ये एक एम्प्टी एलिमेंट है और इसका कोई क्लोजिंग एलिमेंट नहीं होता है। यहाँ पे यही बात बताया जा रहा है। अब आगे में ये बताया जा रहा है कि जितने भी हम लोग अपने वेब पेजेस सेव करके रखे हुए हैं, basic dot H T M L हो गया, list dot H T M L हो गया, D I V H T M L हो गया, उन सब में के हेड सेक्शन में हम लोगों को जाके टेक्स्ट एडिटर में उसको खोल कर और हेड सेक्शन में जाके ये वाला जो हम लोग लाइन ऐड किए हुए हैं अपने एक वेब पेज में, वो तीनों वेब पेजेस में हम लोगों को ये सेव करके रखना होगा। और फिर क्या होगा कि हम लोग जैसे ही जो हम लोगों का टेक्स्ट का colour all of your program should now display in bold और ब्लू टेक्स्ट, तो हम लोगों का जो तीनों वेब पेज है उसके अंदर में हम लोग अगर ये वाला लाइन इंसर्ट कर देंगे तो हमारे जो तीनों वेब पेजेस हैं वो हमारे CSS वाले एक्सटर्नल फाइल में जाके कनेक्ट हो जाएंगे और CSS वाले एक्सटर्नल फाइल जो हैं उसके अंदर में हम लोग जो टेक्स्ट का जो फॉन्ट का जो वेट है वो बोल्ड किए हुए हैं और जो टेक्स्ट है वो बोल्ड किया, ब्लू किया हुआ है। तो क्या होगा कि हम लोगों का तीनों जो वेब पेज है उसके अंदर में सारे टेक्स्ट जो हैं वो ब्लू हो जाएंगे और वो बोल्ड हो जाएंगे, क्योंकि हम लोगों का जो external S S C S S का जो फाइल है वो हमारे तीनों वेब पेजेस से कनेक्ट हो चुका है, लिंक्ड हो चुका है। तो अब आगे हम लोग टॉपिक देखने वाले हैं। अ, अब हम लोगों को आगे में क्या करना होगा कि जो CSS का जो एक्सटर्नल फाइल हम लोग कनेक्ट करा चुके हैं अपने सारे तीनों वेब पेजेस में, यहाँ पे यही बात बताया जा रहा है कि जो तीनों वेब पेजेस में हम लोग अपने CSS file external file को सेव करके और तीनों वेब पेजेस में कनेक्ट करा चुके हैं। अब हम लोग फर्दर चेंजेस करना चाहते हैं CSS file में, तो बहुत सारे चेंजेस को हम लोग इंसर्ट कर सकते हैं CSS अपने एक्सटर्नल CSS वाले फाइल में। तो तीसरा चेंजेस हम लोग क्या ला सकते हैं, तो दो चेंजेस तो पहले से कर चुके हैं हम लोग, जिसका जिसमें हम लोग फॉन्ट का वेट चेंज कर चुके थे, बोल्ड कर चुके थे उसको हम लोग। एक बार मैं इरेज करके इसको फिर से दिखाता हूँ कि हम लोग दो चेंजेस क्या कर चुके हैं अपने CSS के फाइल में। तो पहला चेंज तो हम लोग अपने टेक्स्ट को बोल्ड कर चुके हैं और दूसरा हम लोग अपने टेक्स्ट को ब्लू कर चुके हैं। तीसरा यहाँ पे क्या किया जा रहा है कि जो टेक्स्ट है उसका स्टाइल क्या होगा। तो टेक्स्ट का स्टाइल मीन्स ये जो बोल्ड था ये ये फॉन्ट का वेट था और ब्लू जो था फॉन्ट का कलर था, बट हम लोग फॉन्ट का स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो फॉन्ट का स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। CSS के जो फाइल में हम लोग जो एक्सटर्नल CSS का फाइल सेव करके रखे हुए हैं वहाँ पे हम लोगों को क्या करना होगा, तो वहाँ पे एक सिंटैक्स लिखना होगा फॉन्ट का स्टाइल चेंज करने के लिए। तो फॉन्ट का स्टाइल चेंज करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, वहाँ पर एक और सिंटैक्स लिखना पड़ेगा। ये सिंटैक्स वहाँ पे लिखने के बाद CSS का जो हम लोगों का एक्सटर्नल फाइल सेव्ड है वहाँ पे हम लोग बॉडी लिख के और करली ब्रैकेट ऑन करके और फॉन्ट फैमिली वरदाना लिख के और हम लोग करली ब्रैकेट क्लोज करके और CSS file को सेव जैसे ही हम लोग करते हैं तो क्या होता है कि हम लोगों का CSS जो फाइल है एक्सटर्नल फाइल वो तो तीनों हमारे सारे तीनों वेब पेजेस में कनेक्ट हो चुका है। तो हम लोगों के तीनों वेब पेजेस के अंदर में जो भी बॉडी के सेक्शन में जितना भी वर्ड्स जितने भी टेक्स्ट लिखे हुए होंगे उन सारे टेक्स्ट का जो बनावट है वो वरदाना टेक्स्ट फॉन्ट फैमिली में चेंज हो जाएगा। मीन्स जो वरदाना जो है, वरदाना एक तरीके का फॉन्ट का स्टाइल होता है। तो बॉडी के अंदर में हम लोगों का तीनों वेब पेज के अंदर में जो भी बॉडी के अंदर में टेक्स्ट लिखा हुआ है वो तीनों वेब पेज का बॉडी के अंदर जितना भी टेक्स्ट है उन सब का फॉन्ट का स्टाइल जो है वो वरदाना हो जाएगा। अब आगे ये बात बताया जा रहा है कि क्या होता है कि कभी-कभी जो भी यूज़र्स बैठते हैं हमारे वेबसाइट को चलाने के लिए, अगर उन लोगों के कंप्यूटर के वेब ब्राउज़र में वरदाना फॉन्ट अगर वो सपोर्ट नहीं कर रहा है उन लोगों का वेब ब्राउज़र, तो क्या होगा? तो क्या होता है कि जो वेब ब्राउज़र होता है वो अपने से फॉन्ट स्टाइल सेलेक्ट करके और जो यूज़र बैठा हुआ है कंप्यूटर पे वो उसको दिखला देता है अपने तरीके से, वेब ब्राउज़र दिखा जाता है गेस करके कि अगर वो वरदाना फॉन्ट उसके कंप्यूटर में सेव नहीं है तो वो अपने से कोई दूसरे फॉन्ट को सेलेक्ट करके और अपने यूज़र को दिखला देता है। बट ये काम बार बार नहीं कर सकता है वेब ब्राउज़र। इसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा कि जैसे ही हम लोग यहाँ पे फॉन्ट फैमिली वरदाना डाले थे, यहाँ पे बहुत सारे दो तीन तरीके का फॉन्ट फैमिली हम लोग ऑप्शन के रूप में डाल सकते हैं। मीन्स अगर कोई यूज़र जो बैठ रहा है हम लोगों के वेबसाइट को चलाने के लिए, अगर उसके कंप्यूटर के वेब ब्राउज़र में वरदाना फॉन्ट नहीं सेव्ड है तो और भी यहाँ पे दो तीन नाम हम लोग सेव करके रख सकते हैं। जैसे वरदाना के साथ यहाँ पे तीन और भी फॉन्ट का फैमिली का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, फॉन्ट का स्टाइल। तो अगर वरदाना अगर उनके कंप्यूटर में, उस यूज़र के कंप्यूटर में वरदाना नहीं सेव्ड रहेगा तो यहाँ पे हेल्वेटिका जो फॉन्ट है वो सपोर्ट कर जाएगा, और हेल्वेटिका भी नहीं रहेगा तो एरियल फॉन्ट में वो जो है वो खुल जाएगा, और वो भी नहीं रहेगा तो सैंस सेरिफ में खुल जाएगा। यहाँ पे यही बात बताया जा रहा है। तो क्या करता है ये ट्रांसलेट करके, जो वेब ब्राउज़र है वो ट्रांसलेट करके ये बतलाता है कंप्यूटर को कि अगर जो वेब पेज है उसमें वरदाना फॉन्ट नहीं अपीयर हो पा रहा है, वे वो फेल हो जा रहा है तो हेल्वेटिका से खुल जाएगा। अगर हेल्वेटिका ही फेल हो जाता है तो वो एरियल से खुल जाएगा, और एरियल भी फेल हो जा रहा है तो वो सैंस सेरिफ फॉन्ट के हेल्प से सैंस सेरिफ फॉन्ट में वो खुल जाएगा। तो यही होता है अगर कोई वेब ब्राउज़र में अलग-अलग वेब पेजेस, अलग-अलग वेब पेज, अलग-अलग जो वेब ब्राउज़र होता है उसमें फ़ॉन्ट्स नहीं सपोर्ट करते हैं तो हम लोगों को ऑप्शन के रूप में तीन चार फ़ॉन्ट का नाम लिख देना होता है, ताकि जो यूज़र बैठ रहा है वो हमारे सेलेक्टेड फ़ॉन्ट के हिसाब से ही वेबसाइट्स को चला सकें। अब आगे हम लोग देखते हैं कि जो एच टी एम एल का जो एलिमेंट हम लोगों का है, जैसे कि ये जो हम लोग फ़ॉन्ट का जो स्टाइल था वो बॉडी के अंदर में हम लोगों का तीनों जो वेब पेज है उसमें जो बॉडी के बीच में लिखा हुआ है वो बॉडी के बीच का टेक्स्ट का बनावट चेंज करने के लिए, फ़ॉन्ट का स्टाइल चेंज करने के लिए हम लोग बॉडी लिख के और font family equal to Verdana लिख दिए थे और ब्रैकेट बंद करके हम लोग उसको सेव कर दिए थे CSS वाले फाइल में। बट हम लोग चाहते हैं कि जो हम लोगों का एच टी एम एल का फाइल है उसका जो हेडिंग वाला सेक्शन है वो हेडिंग वाला सेक्शन जो है उसका फ़ॉन्ट का स्टाइल अलग हो, क्योंकि पिछले वाले टॉपिक में हम लोग जो बॉडी के अंदर का जो टेक्स्ट था उसका बनावट चेंज करने के लिए हम लोग बॉडी लिख के यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे बॉडी लिख के हम लोग फॉन्ट का फैमिली का नाम डालकर और ब्रैकेट क्लोज कर दिए थे, करली ब्रैकेट। बस हम लोग का जो हेडिंग सेक्शन में जो वर्ड्स लिखा हुआ है उसका भी स्टाइल चेंज करना चाहते हैं हम लोग, तो हेडिंग सेक्शन वाला भी जो टेक्स्ट का स्टाइल है उसका भी स्टाइल चेंज किया जा सकता है। तो उसके लिए क्या करना होगा, जैसे हम लोग बॉडी का टेक्स्ट चेंज करने के लिए CSS वाला जो फाइल हम लोगों का सेव करके रखा हुआ है इसके अंदर में हम लोग बॉडी लिख के और इस तरीके से हम लोग उस प्रोग्राम को हम लोग लिखे थे। बट अगर हम लोग बॉडी का स्टाइल नहीं चेंज करना चाहते हैं और एच टी एम एल के हेड, एच टी एम एल का हेड जो हेडिंग एलिमेंट है उसको हम लोग इंसर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, तो उसका जो सिंटैक्स है वो कुछ इस तरीके से लिखा आएगा, एच वन एच टू से लेके सिक्स तक हम लोग लिख लेंगे, फिर उसके बाद ब्रैकेट खोल के इस तरीके से वहाँ पे लिख दिया जाएगा। दो यहाँ पे भी तीन चार तरीके का फॉन्ट का नाम लिख दिया गया है, फॉन्ट फैमिली इक्वल टू तीन चार फॉन्ट जो भी हम लोग फॉन्ट डालना चाहते हैं हेडिंग एलिमेंट के अंदर में वो फॉन्ट का नाम यहाँ पे डाल के फिर उसके बाद क्या करेंगे हम लोग CSS का फाइल सेव करके और हम लोग उसको फिर से रिफ्रेश करेंगे होम पेज में जाके। तो क्या होगा कि हम लोग का जो हेडिंग सेक्शन वाला जो पार्ट होगा वो क्या होगा, वो ये चारों फॉन्ट में से कोई एक फॉन्ट को लेके उस इसी चारों में से कोई एक फॉन्ट से वो खुल जाएगा वहाँ पे हम लोगों का होम पेज, और जो हेडिंग सेक्शन है वो इस इन सब कोई एक फॉन्ट में से वो सेलेक्ट करके खोल देगा। और बॉडी वाला जो पार्ट है वो बॉडी वाले पार्ट में हम लोग जो भी फॉन्ट्स डाले हुए हैं ये वाला जो बॉडी वाला जो हम लोगों का सिंटैक्स था वो हम लोग पिछले टॉपिक में देख चुके हैं। और हेडिंग के लिए हम लोग इसी टॉपिक में हेडिंग के लिए कौन सिंटैक्स लिखना पड़ेगा तो ये सिंटैक्स लिखना पड़ेगा, बॉडी के लिए कौन सा सिंटैक्स लिखना पड़ेगा तो ये सिंटैक्स लिखना पड़ेगा। और हम लोग हेड के लिए, हेडिंग के लिए और बॉडी के लिए अलग-अलग टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो क्या होगा, जब हम लोग कोई भी वेब ब्राउज़र में जाएंगे तो बॉडी वाला जो टेक्स्ट सेक्शन के अंदर में जितने भी टेक्स्ट लिखे हुए होंगे उसका फॉन्ट का स्टाइल अलग तरीके से शो करेगा और हेडिंग वाला अलग शो करेगा। इससे क्या होता है कि हम लोगों को डॉक्यूमेंट बहुत क्लियर समझ में आता है कि कौन सा हेडिंग वाला सेक्शन है और कौन सा बॉडी के अंदर में अलग फॉन्ट लिखा हुआ रहेगा, तो वो जो हम लोगों का डॉक्यूमेंट है वो बहुत अच्छा नज़र आएगा। तो अलग-अलग जो हेडिंग है उन सारे हेडिंग्स का हम लोग डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोगों के पास दो हेडिंग है तो यहाँ पे हेडिंग वन लिख के फॉन्ट का साइज़ लार्ज कर दिया गया है, और फिर उसके बाद हम लोग के पास अगर दूसरा कोई हेडिंग है तो उसका कलर ब्लू करके फॉन्ट का साइज़ मीडियम करके फॉन्ट का वेट जो है वो नॉर्मल कर दिया गया है। तो ये सारा जो है वो अलग-अलग हम लोग अलग-अलग हेडिंग के लिए अलग-अलग भी फॉन्ट का स्टाइल, फॉन्ट का साइज़, फॉन्ट का कलर चेंज हम लोग कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे कलर, साइज़ और वेट तीनों चेंज किया गया, बट हेडिंग वन जो था उसका, उसके अंदर हम लोग कोई भी कलर में बदलाव नहीं लाए हैं, बस फॉन्ट का जो साइज़ है वो लार्ज कर दिया गया है। और फिर उसके बाद जो फॉन्ट का जो साइज़ है उसके बाद वाला जो लिस्ट के रूप में लिखा हुआ है उसका जो है साइज़ स्मॉल कर दिया गया है। फिर एक और हेडिंग आया है उसका कलर ब्लू कर दिया गया है, फॉन्ट का साइज़ मीडियम कर दिया गया है, फॉन्ट का वेट नॉर्मल कर दिया गया है। और पैराग्राफ्स के अंदर में जितने भी सारे टेक्स्ट हैं उन सब का फॉन्ट का स्टाइल स्मॉल है, फॉन्ट का साइज़ और कलर जो है वो नेवी है। फिर उसको सेव कर दिया गया और सेव करने के बाद हम लोग जैसे ही रीलोड करते हैं हम लोग अपने वेब ब्राउज़र को, तो रीलोड करने के बाद हम लोगों का जो आउटपुट है, हम लोगों का जो प्रोग्राम हम लोग लिख चुके हैं इससे पहले, वो उसका आउटपुट कुछ इस तरीके से नज़र आएगा हम लोगों का प्रोग्राम का। तो इसी तरीके से आप लोगों को अपने कंप्यूटर में भी इस प्रोग्राम को, इस सिंटैक्स को लिख के देखना होगा। और अगर कोई भी टॉपिक, कोई भी वर्ड समझ में नहीं आया है तो आप लोग इस वीडियो को फिर से रिवाइंड करके देख सकते हैं। इसी के साथ हम लोगों का आज का टॉपिक और आज का इसी के साथ हम लोगों का चैप्टर भी, चैप्टर थर्ड बहुत लंबा चैप्टर था, टोटल पांच पार्ट्स में इसको बनाया गया है। तो इसी के साथ हम लोगों का जो चैप्टर भी है वो भी कंप्लीट हो चुका है। हम लोग अब लेसन फोर में जाएंगे इसके बाद। That's all for today, have a good day, thank you.